नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बढ़िया सी थाली, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। घर में सभी को पसंद आएगी और कोई भी मेहमान आ जाए तो आप झटपट से ही बना सकते हैं। सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी और स्वादिष्ट भी है। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, इतनी बढ़िया सी ये स्वादिष्ट थाली बनाना हम शुरू करते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाएगी, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है और परिवार में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद भी आएगी। तो सबसे पहले हम इसमें बनाएंगे मुरमुरा का चिवड़ा, क्योंकि कुछ क्रंची होता है ना तो और खाने में मज़ेदार लगता है। वैसे तो हम अलग-अलग तरह के पापड़ या फिर कचरियाँ बनाते ही हैं, तलते हैं, पर इस बार हमने ये बनाया है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर मुरमुरा ले लिए ढेर सारे। गैस को ऑन कर लिया, इसके ऊपर कढ़ाई रख देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाएगा आंच बिल्कुल धीमी कर लेनी है गैस की, और हल्दी पाउडर डाल देना है, स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। हल्का सा भूनने के बाद इसके अंदर हम मुरमुरा को डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुरमुरा मैंने डाल दिया है और अच्छे से मिला लेना है। एक से दो मिनट तक ऐसे ही चलाते रहे ताकि जो मुरमुरा है वो क्रंची हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो चुके हैं और मुरमुरा अच्छे से भुन गए हैं। तो अब ये मुरमुरा को हम इस तरह से प्लेट में निकाल लेंगे और ये जो कढ़ाई है इसे हम फिर से गैस पर रख देंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ फिर से एक चम्मच जितना तेल और इसके अंदर मैं मूंगफली डाल रही हूँ एक चौथाई कप जितनी। और अब इस तरह से इसे चलाते जाएंगे और इसे भूनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मूंगफली को मैं भूनती जा रही हूँ और बीच में हम इसके अंदर डाल देंगे ये भुने हुए चने। तो ये चने डालने के बाद इसे हम और चलाते जाएंगे और अब इन दोनों को हम साथ में भूनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कटी हुई हरी मिर्ची और साथ-साथ में भूनते जाएंगे। एक से दो मिनट तक भूनना है। फिर लाल मिर्च पाउडर डाल देना है, आधी चम्मच ताज़े कड़ी पत्ते डाल देने हैं आठ से दस, और फिर से अच्छे से आपको इसे मिलाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिलाने के बाद जो ये भुने हुए मुरमुरा थे ना, ये हमें इसके अंदर डाल देना है और डालने के बाद फिर से हमें इसे मिलाना है। ये चिवड़ा बहुत ही अच्छे से बन जाता है काफ़ी आसानी से। तो अब देखिए जब हम मुरमुरा डाल दें तो आप गैस को बंद कर लें और चला लें, क्योंकि दोनों हमारे भुने हुए हैं। तो बस अभी हमें इसे मिलाना ही है। तो हमने गैस को बंद कर लिया है, अच्छे से चिवड़े को मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी और लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हम तीखा खाना पसंद करते हैं। अगर आपको नहीं पसंद है तो बस आप ये लाल मिर्च पाउडर ना डालें। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी। इससे ना एकदम खट्टा मीठा स्वाद आता है। पर अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको चीनी नहीं डालनी है तो बस आप लाल मिर्च पाउडर और चीनी ना डालें, बस अच्छे से मिला लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो मुरमुरा का चिवड़ा है वो बनकर तैयार है। तो अब इसे हम इस तरह से प्लेट में निकाल लेंगे। देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है।
उसे मैंने साइड में रख दिया। अब हम बनाएँगे बढ़िया सा एकदम परफेक्ट नायलॉन खमन। तो उसके लिए आपको एक बाउल लेना है। देखिए मैंने बेसन इस तरह से लिया है। अब इस बाउल के अंदर हम डालेंगे डेढ़ कप पानी। एकदम बाहर जैसा ही बताऊँगी, एकदम परफेक्ट स्पंजी जालीदार। तो जितना जितना मैं डाल रही हूँ उतना ही डालिएगा। आधी चम्मच जितना मैंने नींबू के फूल डाल दिए और इन दोनों को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, नींबू के फूल को और पानी को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी, एक चम्मच जितनी। पीसी हुई चीनी डालने के बाद नमक हम डाल देंगे आधी चम्मच, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और अच्छे से हम इसको मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया पानी के अंदर सारी चीज़ों को। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच तेल। तो यहाँ पर मैंने तेल भी डाल दिया है। अब इसे हम फिर से मिलाएँगे। जैसे जैसे मैं आपको ये नायलॉन खमन के प्रोसेस बता रही हूँ, वैसे वैसे ही कीजिएगा। आप एक ही बारी में बहुत ही परफेक्ट नायलॉन खमन बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए, पानी के अंदर मैंने सारी चीज़ें अच्छे से मिला ली है। अब ये जो खमन है ना, उसे हमें स्टीम करना है तो उसके लिए यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर बड़ा बर्तन रख दिया है। इसमें मैंने दो ग्लास पानी डाल दिया है और एक ये रिंग रख दी है और ये ढककर हम पानी को गर्म होने देंगे। जब तक ये गर्म हो रहा है, हम फिर से आ जाएँगे हमारे बैटर पर। तो अब ये जो बैटर है ना, इसके अंदर हम डालेंगे दो कप बेसन। डेढ़ कप पानी में दो कप बेसन। बेसन डालते ही आपको इसे लगातार पाँच से छः मिनट तक चलाना है। थोड़ी सी मेहनत लगती है, पर एक ही बारी में एकदम परफेक्ट खमन बनाना है तो यही प्रोसेस अप्लाई कीजिए। लगातार आपको चलाना है, कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए और जो भी हमने पानी के अंदर नींबू के फूल, नमक, तेल, ये सारी चीज़ें डाली है, वो एकदम अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए और एकदम ये स्मूथ सा बैटर तैयार हो जाएगा। देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको चम्मच से भी दिखा देती हूँ बैटर की कंसिस्टेंसी किस तरह से ऐसी होनी चाहिए नायलॉन खमन के लिए। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बेकिंग सोडा आधी चम्मच जितनी। अच्छे से इसे मिलाएँगे, बेकिंग सोडा डालते आप देखेंगे जो बैटर है ना वो एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा। आप देख सकते हैं बैटर को कितना अच्छे से ये हो गया है फ्लफ़ी। तो अब ये हमारा जो बैटर है ना, मैंने बेकिंग सोडा डालकर अच्छे से मिला लिया है। अब जिसमें हमें खमन बनाना है तो यहाँ पर आप कोई स्टील का डब्बा ले ले या जो वो केक टिन आता है ना वो ले सकते हैं या फिर कोई भी कंटेनर लें और इसे अच्छे से तेल लगा ले थोड़ा सा, हाथों से भी लगा सकते हैं, ब्रश से भी। और अब हम फिर से बैटर पर आ जाएँगे। यहाँ पर मैंने एक पैकेट इनो का लिया है, ये पूरा पैकेट डाल देंगे और ये इनो जहाँ पर डाली है ना उसके ऊपर ही हम एक चम्मच जितना पानी डालेंगे। इससे क्या होगा, जो इनो है ना वो एक्टिव हो जाएगा। अब अच्छे से इसे मिलाना है, पर ध्यान रखें इनो डालने के बाद आपको बैटर को एकदम ओवर मिक्स यानी ज़्यादा नहीं मिलाना है, बस इनो मिक्स हो जाए इतना ही मिलाना है। तो यहाँ पर देखिए इनो डालने के बाद मैंने हल्का सा इसे मिला लिया और जब आप इनो डाल देना उसके बाद बैटर को आपको ज़्यादा देर नहीं रखना है, तैयार किए हुए टिन में तुरंत ही डाल दे और तुरंत डालने के बाद थोड़ा सा टैप टैप कर ले इस तरह से और तुरंत ही इसे आप जो हमने ये गरम करने रखा था ना बर्तन, इसे ये हम हटा देंगे ढक्कन को, इस तरह से ये टिन को रख देंगे। और ये जो ऊपर ढकना है ना, इसको मैंने ये कपड़ा बांध लिया। इससे क्या होगा, जो बाफ होगी ना वो वैसे तो बर्तन पे चली जाती है तो वो गीला गीला हो जाता है और वो जो पानी होता है वो फिर से हमारे खमन पर ही गिरता है। तो इससे क्या होगा, पूरा वो नीचे हो जाएगा खमन। इसलिए कपड़ा लगा ले, धीमी आंच पर 20 मिनट तक इसे स्टीम होने दे। तो यहाँ पर 20 मिनट हो गए और हमारा जो नायलॉन खमन है वो स्टीम होकर तैयार है। इसे चेक कर लेंगे, एकदम देखिए क्लियर निकल रही है। तो इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे बाहर रख कर ही हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। अगर आप गरम-गरम निकालेंगे तो ये टूट सकता है या नहीं भी निकलेगा। तो जब तक वो ठंडा हो रहा है तो इसके लिए हम एक तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। जब तक वो गर्म हो रहा है हम आधा कप पानी में, मतलब आधा कप पानी ले लिया। इसके अंदर हम एक चम्मच चीनी डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो चीनी वाला पानी है वो बनकर तैयार है। तेल गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम आधी चम्मच राई डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच मैंने हींग डाल दी है और दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है। अब इन सबको हम हल्का सा भून लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इन सबको अच्छे से भून लिया है। अब हमने जो ये चीनी वाला पानी तैयार किया था ना, ये डाल देंगे। आप देख सकते हैं अभी जो चीनी रह गई है, इसे हम जैसे तड़के को पकाएंगे ना तो चीनी ये पिघल जाएगी। अब ये तड़के को हमें दो मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। तो दो मिनट हो गए, हमारा जो तड़का है बनकर तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा जो नायलॉन खमन है ना वो भी ठंडा हो गया है। एकदम बाहर रखकर मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया था। अब इसके ऊपर एक प्लेट को रखेंगे और इस तरह से ये डब्बे को उल्टा कर लेंगे और थोड़ा सा टैप टैप करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा ये नायलॉन खमन निकल गया है। बहुत ही बढ़िया लग रहा है। देखिए कितना तो स्पंजी बना है और एकदम जालीदार, आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। अब इसको हम कट करेंगे। तो आप चाहें जैसे आपको इसके पीसेस करने हैं वैसे आप इसके कर सकते हैं, पर जैसे हम बाज़ार में देखते हैं वो स्क्वायर ही होते हैं। तो हमने इस तरह से किया और आप देख सकते हैं जैसे मैं इसे कट कर रही हूँ कितना सॉफ्ट बना है, कितना बढ़िया है। तो जो जो मैंने आपको क्वांटिटी बताई है उस हिसाब से ही आप कीजिएगा, तो आप भी एक बारी में एकदम परफेक्ट स्पंजी, एकदम जूसी और एकदम जालीदार नायलॉन खमन बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर अब इसके मैंने टुकड़े कर लिए। अब जो तैयार किया हुआ तड़का है ना वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा जो तड़का था वो मैंने डाल दिया है। थोड़े से धनिया के पत्ते हम डाल देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने ले लिया है एक चम्मच नारियल का बुरादा, ये भी डाल देंगे। ये खाने में बहुत ही काफ़ी बढ़िया लगता है जब हम पीस लेते हैं तो। पर अगर आपको नहीं पसंद है, आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, आपसे धनिया का पत्ते डाल दें। तो लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया सॉफ्ट एकदम स्पंजी जालीदार हमारा नायलॉन खमन। तो इसे साइड में रख देंगे। और अब हम बनाएंगे आलू वड़ा और इसके साथ हम बनाएँगे क्रिस्पी सेवैयाँ रोल। दोनों ही मैं आपको एकदम ऐसे बताऊँगी ना, आप बहुत ही झटपट से बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए आपको उबले हुए आलू लेने हैं, उसे इस तरह से मसल लेना है। इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देना है, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा डाल देना है, एक एक या दो कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़े से धनिया के पत्ते और अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पर जो उबले हुए आलू है ना, वो मैंने चार से पाँच लिए हैं, मीडियम साइज़ के, बड़े हैं तो आप तीन ही लें या फिर दो ही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टफिंग हमारी तैयार है। अब इसमें से हम वड़े बना लेंगे इस तरह से, साइज़ आपके ऊपर है। तो यहाँ पर ये जो स्टफिंग है ना, हमने ये वड़े बना लिए और जो बची हुई स्टफिंग है ना, इसमें से हम रोल्स बना लेंगे। आपको ऐसा लग रहा है कि एक ही स्टफिंग है तो स्वाद तो एक ही आएगा, पर ऐसा नहीं है, स्वाद दोनों का ही अलग आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने रोलर्स इसके बना लिए हैं। और ये क्या है, ये मैंने आपको एक ट्रिक ही बताई है कि आप काफ़ी आसानी से देखिए अलग-अलग स्वाद के आलू वड़ा भी बना लेंगे और साथ ही साथ ये रोलर्स भी बना लेंगे। तो थाली में एक की जगह दो डिशेस हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने रोलर्स भी बना लिए एक ही स्टफिंग में से और वड़ा भी। अब ये जो रोलर्स हमने बनाए ना, उसके लिए हमें एक स्लरी तैयार करनी है। तो दो चम्मच मैदा, स्वाद अनुसार नमक या फिर एकदम चुटकी भर डालें और एक चौथाई कप जितना पानी डाल दें और अच्छे से इसे आपको मिलाना है। एकदम अच्छे से गाढ़ी वाली स्लरी तैयार करनी है, यानी कि थिक स्लरी। ये जो स्लरी है ना, इसका काम क्या है, जैसे हम रोलर्स को इस इसके ऊपर अच्छे से कोट करेंगे। देखिए इस तरह से एक रोलर्स लेना है, इसको ये पूरा पूरा लगा लेना है जो हमने तैयार की स्लरी। अब यहाँ पर मैंने सेवइयाँ ले ली है, तो इससे क्या जो सेवइयाँ ना अच्छे से चिपक जाती है। ये स्लरी बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए हमारे जो रोलर से तैयार है, इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। तो पूरा अच्छे से कोट करना है, फिर ये सेवइयाँ लगा लेनी है। तो जो सेवइयाँ हैं आप भुनी हुई जो वो ब्राउन वाली आती है ना, वो भी ले सकते हैं। मैंने ये वाली ली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से ये सारे क्रिस्पी सेवइयाँ रोलर्स तैयार कर लिए हैं। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। और यहाँ पर मैंने तेल गरम करने पहले से ही रख दिया है। अब फटाफट से आलू वड़ा के लिए जो घोल है ना, वो तैयार कर लेंगे बेसन का। तो ये बेसन में डाल देना है स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच जितना हम डाल रहे हैं आमचूर का पाउडर। काफ़ी चटपटा और बढ़िया स्वाद आता है इससे। अजवाइन मैंने ले ली है, इसे देखिए एक चम्मच जितनी अजवाइन ली है इसे मसल कर डालेंगे। और यहाँ पर मैंने पानी ले लिया, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। और जैसे हम बैटर बनाते हैं ना, कोई भी गुठली नहीं होनी चाहिए पकौड़े के लिए कैसे बैटर बनाते हैं, वैसे ही हमें इसका बनाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी पानी कम लग रहा है, मैं और थोड़ा डाल रही हूँ। और आप चाहे तो इस तरह से भी मिला सकते हैं या फिर हाथों से भी मिला सकते हैं, जैसे आपको समझ में आए वैसे आप कर सकते हैं। मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, जैसे देखिए इस तरह से होनी चाहिए।
अब इसके अंदर हम ये वड़े डाल देंगे, पूरा कोट कर लेंगे ये बेसन के गोल में से। तेल हमने गरम करने पहले से ही रख दिया था अच्छा गरम तेल है। तो ये वड़े इस तरह से हम तेल के अंदर डाल देंगे और एकदम सुनहरा, एकदम क्रिस्पी होने तक ये आलू वड़ा को हम तल लेंगे। तो देखिए स्वाद तो अलग अलग ही है, स्टफिंग है कि आपका टाइम भी बच जाएगा और आप दो दो रेसिपी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए आलू वड़ा हमारा तैयार हो गए। अब हमारे जो ये सेवैयाँ क्रिस्पी रोल थे ना, ये भी हम डाल देंगे और इसे भी अच्छे से तलेंगे एकदम क्रिस्पी होने तक। सेवैयाँ का पूरा जो कलर है ना, एकदम इस तरह से एकदम अच्छा सा हो जाएगा सुनहरा, तब तक आपको इसे तलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो सेवैयाँ क्रिस्पी रोल है वो भी बनकर तैयार है। तो चलिए अब बनाएंगे हम जीरा राइस। तो उसके लिए मैंने बासमती चावल ले लिया, आप और भी चावल ले सकते हैं छोटे वाले, पर जीरा राइस में बासमती चावल काफ़ी बढ़िया लगते हैं। दो से तीन पानी से इसे आपको धो लेना है और फिर पानी डालकर इसे दस मिनट तक भिगो के रख देना है। दस मिनट के बाद गैस को ऑन करना है, इसके ऊपर एक कढ़ाई रखनी है और इसमें डालना है घी। आप तेल भी डाल सकते हैं पर घी में काफ़ी बढ़िया लगता है। जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर एक बड़ा चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन लौंग, पाँच से छः हमने साबुत काली मिर्ची डाल दी है और दो हरी वाली इलायची। इन सबको हल्का सा भूनने के बाद इसके अंदर हम ये बाउल से पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर आपको मैं जीरा राइस भी है ना एकदम झटपट वाले बताने जा रही हूँ, स्वाद वही आएगा। तो देखिए दस मिनट के बाद चावल अच्छे से बिक गए तो वो मैंने पानी निकाल लिया है और ये जो कढ़ाई में हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, अच्छे से इसे मिला लेंगे और ये पानी को हमें गर्म होने देना है। तो यहाँ पर ये जब तक पानी गर्म हो रहा है तो इसे हम ढक लेंगे ताकि ये जल्दी से गर्म हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी अच्छा गर्म है, अब इसके अंदर हम ये चावल डाल देंगे। तो वैसे तो हम जो चावल पहले बनाते हैं फिर उसको हम जीरे में अच्छे से तड़का देते हैं, पर ऐसा नहीं है, ये वाले जीरा राइस काफ़ी बढ़िया लगते हैं, स्वाद वही आता है। अब ये राइस डालने के बाद अच्छे से मिला लेना है। अब इसे खुला ही हमें छः से सात मिनट तक पकाना है बीच बीच में चलाते हुए। जब तक इसका पानी जो है वो सूख नहीं जाता तब तक इसे हमें इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल हल्का ही रह गया है, इतना हल्का पानी रह जाए ना तो इसे हम ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं हमारे चावल, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया बने हैं। देखिए जीरा राइस काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब इसके ऊपर मैं डाल दे रही हूँ धनिया के पत्ते और धनिया के पत्ते डालने के बाद हम गैस को बंद कर लेंगे। गैस को बंद कर लिया है, अब इसे ढककर हम पाँच मिनट तक ऐसे ही रख देंगे। इस तरह से क्या होगा, आपको जो जीरा राइस का स्वाद है ना वो एकदम और बढ़िया आएगा। तो इसे ढककर हमें रख देना है, गैस तो हमारा बंद ही है। और अब हम बना देंगे बढ़िया से जीरा राइस के साथ खाने वाली मूंग दाल। ये इतनी टेस्टी लगती है ना, बहुत ही बढ़िया लगती है। तो ये आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया है। तो ये मूंग दाल चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक कप मूंग दाल ले ली थी, इसे मैंने पंद्रह से बीस मिनट तक भिगो के रख दिया था। तो देखिए अच्छे से ये भीग गई है। अब ये पानी को हमें निकाल लेना है जो ये है।
और ये इसे निकालने के बाद मैंने गैस के ऊपर कुकर रख दिया और ये दाल को हम डाल देंगे। तो ये पूरी मूंग दाल मैंने इस तरह से डाल दी है। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। तो एक गिलास पानी डालने के बाद आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से मिलाने के बाद इसे कुकर का ढक्कन लगाते हुए दो सीटी आने तक हम पका लेंगे। तो यहाँ पर सीटी आ गई थी, प्रेशर ख़त्म हो गया था तो इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब अच्छे से इस तरह से करछी की मदद से पूरा दाल को मसल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल हमने अच्छे से मसल ली है, क्योंकि पकी हुई दाल है तो अच्छे से हो जाती है। अब हम तड़का तैयार करेंगे तो कढ़ाई में हम डाल देंगे एक या दो चम्मच तेल, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हमने डाल दिए हींग, पाँच से छः खड़ी पत्ते, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची, एक टमाटर कटा हुआ और एक से दो मिनट तक इसे पकाएँगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो गए तो अब आधी चम्मच इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, क्योंकि हमने हल्दी पाउडर पहले भी डाला था दाल को पकाते वक्त। अब अच्छे से देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा टमाटर को मसल ले तो हमारा तड़का तैयार है। अब ये तड़के के अंदर हम पकी हुई दाल डाल देंगे और अच्छे से इन सबको मिला लेंगे। तो देखिए मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं पानी डाल रही हूँ। पानी आपके ऊपर है, आपको कितनी लाइट दाल पसंद है, कितनी गाढ़ी पसंद है, क्योंकि ये मूंग दाल है तो ये हम जैसे ही गैस को बंद कर लेते हैं ना तो ये और भी गाढ़ी हो जाती है रखते हुए। तो आप अपने हिसाब से पानी डालें और उसके बाद इसे चार से पाँच मिनट तक पकाएँ। देखिए बढ़िया से उबाल भी आ गए हैं दो से तीन, और हमारी जो मूंग दाल है ना वो बनकर तैयार है। काफ़ी बढ़िया लगती है जीरा राइस के साथ। तो अब इसे हम साइड में रखेंगे और अब हम बनाएँगे बढ़िया सी मसाला दही तड़का। ये इतनी झटपट से बन जाती है ना और खाने में बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। सब्जियों को टक्कर मारे ऐसी ये मसाला दही तड़का है, देख सकते हैं। और एकदम आपको ऐसा लगेगा सिर्फ दो मिनट में आपने तैयार कर लिया इसे, और इसमें कोई सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही मज़ेदार लगती है। और इसके साथ हम बनाने वाले हैं बाखरी। तो सबसे पहले हम ये दही तड़का बना लेते हैं, तो उसके लिए तड़का तैयार करना है। तो दो चम्मच जितना तेल डाल दिया है हमने यहाँ पर, एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, कड़ी पत्ते डाल दिए पाँच से छः, और तीन से चार हमने कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है। इन सबको हम भून लेंगे। देखिए हल्का सा भूनने के बाद स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, अच्छे से सबको हमें इसे मिला लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मिला लिया है और हमारा तड़का तैयार है। गैस को हमें बंद कर लेना है और ये तड़के को हम डालेंगे दही के अंदर। तो यहाँ पर मैंने ले ली है बढ़िया सी एकदम ताज़ी ताज़ी दही। तो ये मैंने घर पे जमाई थी वो वाली दही, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। और आप देख सकते हैं घर की जमाई हुई दही कितनी बढ़िया लग रही है। तैयार किया हुआ तड़का ये बढ़िया सी दही में हम डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो लीजिए एकदम बढ़िया सा झटपट सा, मैंने आपको कहा था जैसे कि कोई की कोई आपको सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ दो मिनट में आप ये दही तड़का बनाकर तैयार कर लेंगे और इसका खाने का मज़ा ही कुछ और है। आपने देखा है कितनी आसानी से तैयार हो गई।
तो अब इसे साइड में कर लेंगे और इसके साथ खाने वाली बढ़िया सी क्रिस्पी सी गेहूँ के आटे की हम बाखरी बना लेंगे, जिसका मज़ा ही कुछ और है। थाली की ये चार चाँद लग जाएगी। आप ये दही तड़का और ये बाखरी रखेंगे, जीरा राइस और दाल इन सभी के साथ। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इतनी मज़ेदार बनेगी ना। तो यहाँ पर ये बाखरी बनाने के लिए एकदम क्रिस्पी वाली, उसके लिए आपको क्या करना है, गेहूँ का आटा लेना है। तो यहाँ पर आप जितनी बाखरी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से गेहूँ का आटा ले लें, स्वाद अनुसार नमक डाल दें और करीब तीन से चार चम्मच जितना तेल डाल दें और अच्छे से आपको मिलाना है। अभी आपको लग रहा होगा कि तेल तो बहुत ज़्यादा है, पर जब हम बाखरी को पकाएँगे ना मतलब तवे पर, तो उसके बाद इसके ऊपर तेल या घी कुछ लगता नहीं है। तो आपको आटे के अंदर ही जितना हो सके आप डाल दें। तो यहाँ पर आप तेल की जगह पर घी भी डाल सकते हैं, पर अगर आप घी नहीं खाते तो आप तेल डालें। आटा जब तक देखिए मैं हाथों में इस तरह से कर रही थी, इतना ना हो जाए ना तब तक आपको अच्छे से मिलाते रहना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और आटे को गूंद कर तैयार करें। तो जो बाखरी के लिए आटा होता है ना, वो एकदम नरम नहीं होता, सख्त आटा होता है। जैसे हम गेहूँ के आटे की रोटियाँ बनाते हैं तो उसमें कैसा हम नरम आटा यानी कि मीडियम आटा गूंदते हैं, पर इसमें हमें एकदम सख्त गूंदना पड़ता है। जैसे जैसे आप इसे देखिए गूंद रहे हैं ना अपने हाथों से, तो एक प्रेशर लगना चाहिए, ऐसा आपको आटा गूंदना है भाखरी के लिए। तो यहाँ पर जितना सख्त आटा बढ़िया गूंदेंगे ना आप, उतनी ही भाखरी आपकी एकदम क्रिस्पी और मज़ेदार बनेगी और उतनी ही स्वादिष्ट भी बनेगी। तो देखिए इस तरह से ये आटा होना चाहिए। हल्का सा तेल या फिर घी लगाकर आटे को अच्छे से चिकना कर लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटे को मैंने एकदम बढ़िया से चिकना कर लिया है और इस तरह से ही आटा होना चाहिए। सिर्फ आपको भाखरी बनाते वक्त आटे का ही ध्यान रखना है। अब हमें भाखरी को सेकना है, तो पहले से ही मैंने देखिए तवा गरम करने रख दिया है। अब ये जो हमारा आटा है ना गूंदा हुआ, इसमें से हम लोई निकालेंगे, दोनों हाथ के बीच में इस तरह से मसल लेंगे और इसे चकले पर ले लेंगे और दोनों तरफ हल्का हल्का तेल लगा लेंगे और इसे बेलेंगे। तो जो भाखरी होती है ना वो पतली नहीं होती है, मोटी ही होती है, क्योंकि उसे हम कपड़े से सेकते हैं ना, उस हिसाब से आपको इस तरह से मोटी भाखरी रखनी है। तवा अच्छा गर्म है, ये भाखरी को डालेंगे और इस तरह से पलटते जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे इसे पलट पलटेंगे ना, हल्की सी इस तरह से चिकना शुरू हो जाए ना, तो आपको क्या करना है, एक साफ़ कॉटन का कपड़ा ले लेना है और इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए इसके किनारों को अच्छे से दबाते हुए आपको सेकना है और अपने हाथों का भी ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए इस तरह से धुआं आपके हाथों पर ही लगेगा, तो अपने हाथों का भी ध्यान रखें और अच्छे से इसे सेकें। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि वो भाखरी जो है वो मोटी इसलिए बनाई जाती है क्योंकि देखिए कपड़े से दबाकर इसे सेकना होता है, तो पतली नहीं कीजिएगा, नहीं तो टूट जाएगी सेकते वक्त ही। तो मोटी सेक, इस तरह से मोटी बेलिएगा और अच्छे से इसे सेकिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो भाखरी है ना वो एकदम बढ़िया से सेक कर तैयार है। इसी तरह से हमने दूसरी भी डाल दी और दूसरी भी इस तरह से हम बनाते जा रहे हैं।
आपको ध्यान इतना ही रखना है कि आटे को अच्छा सा सख्त गूंदे, बाखरी को अच्छा मोटा बेले और इसे कपड़े की मदद से अच्छे से दबाते हुए एकदम ये क्रिस्पी ना हो जाए ना, एकदम ये करारी, तब तक आपको इसे सेकना है और ये बाखरी अच्छे से सिक जाए तो इसके ऊपर आपको कुछ भी नहीं लगाना है क्योंकि अंदर हमने डाल दिया है। तो देखिए इस तरह से मैंने ये सारी बाखरी बनाकर तैयार कर ली है। तो लीजिए थाली की सारी रेसिपी हमारी तैयार हो गई है। चलिए अब परोसना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये बाखरी को रख देंगे, साथ ही साथ हम ये बढ़िया सी मूंग दाल रख देंगे और ये दही तड़का झटपट से बनने वाली हम रख देंगे। अब ये एकदम बढ़िया सा मुरमुरा का चिवड़ा बनाए हुए एकदम बढ़िया से आलू वड़ा और ये सेवैयाँ क्रिस्पी रोल्स, साथ ही साथ एकदम ये बढ़िया सा नायलॉन खमन मैंने रख दिया है और इसी के साथ हमारे ये झटपट वाले जीरा राइस तो तैयार है। आपने देखा है कितनी आसान तरीके से मैंने आपको ये थाली बताई। सारी चीज़ें इसमें आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा और झटपट से बन जाएगी। तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.